हलो मेरा नाम डॉक्टर दीपक केड़ेकर है मैं मनोविकार सेख्स रोग सम्मोंध था वैसनमुक्ति तग्य हूँ महाराष्ट में अकॉला में प्रैक्टिस करता हूँ अभी अभी साउथ में मतलब दक्षिन भारत में काफी सारी हल्चल मश गई है क्योंकि तेलबू न्यूच चैनल जो थी उसके एंकर राधिकार एड़ी उसने खुदकुशी कर लिया एक एप्रिल 2018 को उसने खुदकुशी किया पाँचवी मंजिल से वो कूद गई उसने चिठी में लिखा है कि माय ब्रेन इसमा एनिमी मतलब मेरा जो मस्तिश्क है ब्रेन जो है तो वही सबसे बड़ा मेरा दुश्मन है मानुवी ब्रेन जो है मस्तिश्क भेजा जिसको बोल सकते हैं और मन इनके जगडे में उसके ब्रेन ने विजय प्राप्त कर लिए इसा क्यों होता है देखा हमारी इंस्तिंक्ट जुए इंस्तिंक्ट रहती है कि नहीं हमने जिवन जीना चीए मतलब हर एक को जीवन जीने की बहुत इच्छा होती है मरने की किसी की इच्छा होती नहीं है पिजिए मरने की किसी की इच्छा नहीं है फिर आदमी खुदकुशी क्यों कर लेता है क्या प्रॉबलम है उसने वो जो परची लिखी है वो परची में उसने लिखा कि my brain is my enemy उनको ऐसा रखता है जो भी खुदकुशी कर लेते हैं यहां से चुटकर आपाएंगे मतलब जीना जो है वो भी तकलिप दे हो गया है इसे अच्छा मर गे तो अच्छा है और इसलिए भी वो खुद कुशी कर लेते क्योंकि हमारा जो है पेन प्लेजर प्रिंसिपल है जीवन जहां पेन है वो काम नहीं करेंगे यहां प्लेजर है वो करेंगे तो नाओ इस लेस पेनफूल टू डाय कम दर्द भराय भी मर जाना जो राधिका रेड़ी थी वो उसका तलाग हो चुका था सिंगल पेरेंट थी उसकी जो लड़की है उसको आटिजम है और उसने कभी ऐसा बाहर बताया है नहीं कि वो निराश और हताश है और उसने खुदकुशी कर लिए इसे काफी सारे लोग है कि जो डिप्रेशन के मरीज है और वो खुदकुशी कर लेते है बाहर मालू भी नहीं पड़ता एक्चुली आत्मत्या करना है 2015 के उसके मुताबिक हमारे देश में एक लाग 33,623 लोगों ने खुदकुशी कर लिया और नेशनल क्राइम रेकॉर्ड ब्यूरो जो है उसके अनुसार 95,288 95,288 उसमें के पुरुश है और 42,088 महल है 42,088 लेडीज है उसमें से ये देखा गया मनुविकार वो 42 प्रतीशत लेडीज में दिखाई गई और 29 प्रतीशत पुरुश में मानसिक बिमारी दिखाई गया मुसमों को मानसिक बिमारी थी जब डिपरेशन होता है तो ऐसा ने कि बिचाई है हो सकता है कि उसको कोई शाड़िक वीमारी उसकी वज़े से डिप्रेशन आया हुआ तो वो भी हमको देखना पड़ता है जैसे साइक एठ्रीस्ट कि उसको डिप्रेशन जो है मतलब निराश और हताश उसमें और कुछ उसके साथ बिमारी है क्या है एक तो क्या हुआता निराश है कि हो जाए तकलिव हो जाना खाना खाने की इच्छा ने होना है ज्यादा खाना खाना कभी किसका वजन कम हो जाता है ज्यादा वजन बढ़ जाता है कोई काम में मजह नहीं आता है खुशी नहीं लगते उसको कोई काम गुमना फिरना उसका कम हो जाता है हल्चल कम हो जाती है बह कुछ बज़ागे और फिर इसमें एदी कुछ ज़्यादा है मतलब कुछ कारण है तो फिर प्राब्लेम ने मतलब ऐसा है कि बिना कारण का दिप्रेशन आता है जिसमें केमिकल लोचा होता है और फिर दिप्रेशन कोई कारण से आ गया जो हम देखते हैं कि बहुत बड़े-बड़े इंडस्टेयलिस्ट है उद्योगपती है बहुत बड़े-बड़े एक्ट्रेस एक्ट्रेस है या मतलब माने जाने हस्ती है स्टूडेंट्स है 10th के या 12th के मतलब ऐसे जो लोग है वो खुदकुशे एक्टम फटाक से कर लेते है तो यह जो लक्षण है यह लक्षण में यह देखना है कि बहुत सिर्फ डिप्रेशन से है जिसमें कोई प्राब्लेम नहीं है ब्रेंद में मांसिक बीमारी है या फिर कोई शारिक बीमारी उसकी वज़े से वह आया हुआ है हो सकता है कि थारड की बीमारी है जिसमें डिप्रेशन आता है भेजे का ट्यूमर है या विटामिन डिफिशन्स है उसमें हो सकता है को यह देखना मड़ता है कि बहुत पूरानी बिमारी है उसके लिपरेशन आने के लिए मतलब सिर्फ डिप्रेशन ही है उदास हिंता है कि कोई शारिक कारण से डिप्रेशन आया हुआ है इसलिए अभी हमारा एक citizen करके एक मतलब नागरी करके हमारा यह फ्रस बनता है कि हमारे आसपास हिदी ऐसे कुछ लोग है तो खुद इदी जाते नहीं है डौक्टर के पास में तो उनको उनकी सलाब जैना और उनको डौक्टर के तरफ लेके जाना क्योंकि यह इह लोगों को लगता है कि अभी कुछ बचाही नहीं है मेरे जीवन में बाहर से अच्छे दिखते हैं अंदर से पता नहीं क्या चल रहा है दिमाग में इसके उपाय क्या है कि एक तो दबाई लेना, मेडिसिन लेना, फिर ज्यादा डिप्रेशन नहीं तो रेगुलर एग्जरसाइस कसरत करते हैं रेगुलरली, सकारात्मक पढ़ाई करना, मतलब मो हैं और साइकोथरीपी कर लेना, काउंसिलिंग कर लेना, सैकेट इसको मिलके, काउंसिलिंग करके, जो विचार दिमाग में आ रहे हैं, तो उसके लिए कॉग्निटिव भेवरी थेरीपी, CBT है, मैं खुद हिपनोडिसम करता हूं, हिपनोथरीपी करता हूं, रिलाक्सेशन exercises देता हूँ, तो उससे भी काफी फरक पड़ता है, और जब हम counseling करते हैं, तो उससे देखने का नजरिया जो है, वो अलग हो जाता है, जीवन के तरफ देखने का नजरिया, तो psychotherapy, months of charge, उसके साथ सद्दवाई, यह दि करते हैं, तो फिर से यह जो नवबत आई, और राधिका रेड़ी के जो डेट से, जो नया विच्छा रिखने में चालो हो गया, कि बहुए रहे, यह ऐसा कैसा हो सकता है, ऐसा कैसा हो गया, तो इसके लिए हम सतर के दि रहते हैं, तो कभी सारे जान हम इमोशन हो जाता है, तो उनको डिटेक्ट करो, उनको सलादो, यह वीडियो लोगों को शेर करो, उनको मतलब स्पेशलिस को मिलने के लिए सलादो, आपको यह वीडियो अच्छा लागा तो जरू सब्सक्राइब करो मेरी चैनल को, और वो बेल का जो चिनना आता है, उसके उपर आप प्रेस करते हो, तो मेरे चैनल के नोटिफिकेशन आपको, मतलब वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहली बार आ जाएंगे, आप जरूर आपके फेस्बूक के उपर, वाट्साइब ग्रूप के उपर है जरू शेर करो, थैंक्यू वेरी मच, जरूर आपको,